इंडिया ने हिस्ट्री क्रिएट कर दी है, क्योंकि कल ही इसरो का chandrayaan 3 मून लैंडिंग में सक्सेसफुल हो चुका है। और चाइना, रशिया, यूएसए के बाद इंडिया ऐसी चौथी कंट्री बन चुकी है जिनका स्पेसक्राफ्ट मून पे है। और सिर्फ इतना ही नहीं, chandrayaan 3 पहला ऐसा स्पेसक्राफ्ट बन चुका है जो कि मून के साउथ पोल पे लैंड करेगा। और ऐसा हम कह भी सकते हैं कि पूरी दुनिया में एक तरीके से रेस चल रही थी कि मून के साउथ पोल पे सबसे पहले कौन लैंड करेगा, और इंडिया वो रेस जीत चुका है, तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। पर इन सारी बातों के पीछे एक ऐसी बात है जिसको डिस्कस करना बहुत ज्यादा जरूरी है। कई लोग ये मानते हैं कि chandrayaan 3 या कोई भी space exploration waste of money होता है। जैसे कि इस पोस्ट को देखते हैं जहां पे लिखा है कि मुझे तो इस सब का कोई भी फायदा नहीं लगता, चांद की चार फोटो लेके क्या मिल जाएगा, साढ़े छह सौ करोड़ लगाए चांद की फोटो निकालने के लिए, complete waste of tax payers money. या फिर ये पोस्ट जहां पे इंडिया को अमीर देशों से कंपेयर किया गया है, लिखा हुआ है कि इंडिया में पॉवर्टी है, टॉयलेट्स नहीं है, तो ये सब करना waste of Money है। और कई लोग तो कहते हैं कि ऐसे मिशंस को पूरी तरीके से बंद कर देना चाहिए क्योंकि ये पूरी तरीके से पैसे की बर्बादी है। तो आज हम इसी चीज के बारे में बात करने वाले हैं कि क्या space exploration, क्या इसरो हमारे देश का पैसा बर्बाद कर रहा है, क्या इस पैसे को सही तरीके से कहीं और लगा के देश का ज्यादा फायदा हो सकता है। सबसे पहले chandrayaan 1 का जो पूरा बजट था वो 386 करोड़ था, chandrayaan 2 का जो ओवरऑल बजट था वो 978 करोड़ था, और chandrayaan 3 का जो बजट है वो 615 करोड़ है। यानी तीनों chandrayaan मिशन को लगभग ऐड कर दिया जाए तो 2000 करोड़ के आसपास बनता है। और कई लोगों का ओपिनियन ये आ सकता है कि इन 2000 करोड़ को कहीं और इस्तेमाल किया जा सकता था। इंडिया में ऐसे कई गरीब लोग हैं जिनको खाने की जरूरत है, इतने बड़े अमाउंट से हेल्थ केयर में काफी ज्यादा सुधार लाया जा सकता है, या फिर इसको एजुकेशन सेक्टर में भी बहुत अच्छे से इन्वेस्ट किया जा सकता है। और ये तो फिर भी अनमैन्ड मिशन है, यहाँ पे इंसानों का इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है। बट अगर हम एस्ट्रोनॉट्स को स्पेस में भेजते हैं तो उसमें और भी ज्यादा खर्चा आता है। जैसे इस स्टैट को देखते हैं, 1974 में नासा ने जो स्पेस सूट बनाया था उसका कॉस्ट लगभग 15 से 22 मिलियन के आसपास पड़ता है, जिसको अगर इन्फ्लेशन के साथ काउंट किया जाए तो 122 मिलियन के आसपास पड़ जाता है। और ये अकेला स्पेस सूट ही पूरे chandrayaan 3 के मिशन से बहुत ज्यादा महंगा है, क्योंकि अगर chandrayaan 3 के मिशन के बजट को अगर डॉलर्स में काउंट किया जाए तो लगभग 75 मिलियन के आसपास आता है। साथ ही साथ ये आर्ग्यूमेंट भी आ सकता है कि ऐसे स्पेस में लोगों को भेजना उनकी जान के लिए भी खतरनाक हो सकता है। हमारे इंडिया की कल्पना चावला और ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कि space missions में मारे गए हैं। और लास्ट और सबसे बड़ा आर्ग्यूमेंट इसके अगेंस्ट में ये आता है कि इतना खर्चा हो रहा है बट इससे फायदा हो क्या रहा है, इससे ऐसा क्या कंक्लूजन निकल रहा है, ऐसा क्या हो रहा है कि हमारी humanity को फायदा हो सके। क्योंकि एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम chandrayaan 1 की बात करें तो उसका पर्पस था केमिकल, मिनरलोजिकल, फोटोजियोलॉजिक mapping of the moon. इसका मतलब मून की कुछ ऐसी स्पेशल इमेजेस लेना जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगी रिसर्च में। और एग्जैक्टली ऐसा ही हुआ, chandrayaan 1 ने मून पे पानी ढूंढ के दिखा दिया। ये पहला बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग सबूत था ये दिखाने के लिए कि मून पे पानी प्रेजेंट है। बट दोबारा वही आर्ग्यूमेंट्स आ सकते हैं कि यार मून पे पानी पड़ा हुआ है, उससे मेरा क्या फायदा हो रहा है या humanity का इन जनरल क्या फायदा हो रहा है। इसी चीज को अगर हम chandrayaan 3 पे भी अप्लाई कर देते हैं तो उसका भी पर्पस है एक्सप्लोर करना या स्टडी करना मून के साउथ पोल को, जो कि माना जाता है काफी रिच है वाटर रिसोर्सेज के मामले में। तो एक्चुअली space exploration के खिलाफ ये सारे आर्ग्यूमेंट देना बिल्कुल भी सही नहीं होगा। और मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं, इस चीज को आपको समझने के लिए थोड़ा सा मेरे साथ टिक के मेरी बात सुननी पड़ेगी। अगर हम space exploration नहीं करेंगे तो हमें बाकी प्लैनेट्स या सेलेस्टियल बॉडीज के बारे में बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा। जब स्पेस की फील्ड में लोग रिसर्च करते हैं तो उसके लिए टेक्नोलॉजी बनाते हैं और वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हमें काफी मदद भी करता है। और इस चीज का बेस्ट एग्जांपल है सैटेलाइट, जिसको आज की डेट में हम हर जगह यूज करते हैं। साथ ही साथ ह्यूमन क्यूरियोसिटी के लिए भी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। जैसे अगर मैं आपसे पूछूं कि एलियंस कहाँ है और उन्हें हम कैसे ढूंढेंगे, तो एलियंस के मिलने के जो चांसेस है वो सबसे ज्यादा एक जगह पे होते हैं, और वो है ऐसे प्लैनेट्स जो कि पूरी तरीके से पानी से कवर्ड होते हैं, क्योंकि ऐसे प्लैनेट्स के ओशंस में एलियंस के होने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। तो अब अगर आपको ये बात शायद इंटरेस्टिंग लगी हो, इंट्रीगिंग लगी हो, तो हो सकता है आप में से कई लोग इस चीज के बारे में रिसर्च करना चाहें। मैं पर्सनली भी इन टॉपिक्स में बहुत ही ज्यादा इंटरेस्ट रखता हूं, इसीलिए मैंने कई वीडियोस भी बनाई है space exploration के ऊपर। साथ ही साथ space exploration के और भी बहुत सारे फायदे हैं, जैसे कई कंट्रीज साथ में आके कई प्रोजेक्ट्स करना चाहती हैं और इससे दो कंट्रीज के बीच के लिंक भी अच्छे होते हैं। जैसे यूएस का नासा और इंडिया का इसरो मिलके काफी सारे काम करते हैं। यहाँ तक कि chandrayaan 3 के मिशन में भी नासा ने इसरो की हेल्प करी है एक पेलोड शेयर करके जिसका नाम है लेजर रेट्रो रिफ्लेक्टर एरे। इसके अलावा भी हमें स्पेस में कुछ ऐसी चीजें, ऐसे रिसोर्सेज मिल सकते हैं जो कि अर्थ पे शायद कभी भी ना मिल पाए। जैसे हम जब भी न्यूक्लियर एनर्जी बनाते हैं उसके साथ साथ बहुत सारा पॉल्यूशन भी क्रिएट करते हैं, और शायद इसको फिक्स करने का तरीका होगा हीलियम 3। बट प्रॉब्लम यह है कि हीलियम 3 अर्थ पे एक्सट्रीमली रेयर है, मिलता ही नहीं है, तो ये मिल कहां सकता है? तो हीलियम 3 मून पे काफी ज्यादा अबंडेंट है। तो अगर हम किसी दिन इस चीज को एक्सट्रैक्ट करने में कामयाब हुए तो हमारी न्यूक्लियर एनर्जी की प्रॉब्लम बहुत हद तक सॉल्व हो सकती है। बट शायद इतने सारे पॉइंट्स के बाद भी आप कन्विंस नहीं होगे कि क्यों space exploration बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो मैं आपको एक लास्ट एग्जांपल और सबसे इंपॉर्टेंट बात समझाता हूं। आज से लाखों साल पहले हमारे ह्यूमन एंसेस्टर्स ने फायर को डिस्कवर किया था और आज से हजारों साल पहले व्हील को इन्वेंट भी किया था। अब हो सकता है ये दोनों चीजें आपके लिए बहुत छोटी बातें हों, बट उस समय के लिए बहुत ही बड़ी और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज थी। और अगर उस जमाने में वो इन्वेंशंस नहीं की गई होती तो हमारे पास बहुत सी चीजें आज नहीं प्रेजेंट होती। अब ये तो शायद बहुत पुराना एग्जाम्पल हो गया, एक रीसेंट एग्जाम्पल भी लेके देखते हैं। इंटरनेट का पहला वर्केबल प्रोटोटाइप 1960 में बनाया गया था। अब इस प्रोटोटाइप के आते ही लोगों को फायदा होना नहीं शुरू हो गया था, बट आज उसके 50 साल बाद आप देख ही सकते हो कि इंटरनेट का कितना ज्यादा इंपॉर्टेंस है हम सबकी लाइफ में। जब क्रिस्टोफर कोलंबस ने 1450s में अमेरिका को डिस्कवर किया था, तब दुनिया के दूसरे कोने में बैठे लोगों को क्या फायदा हुआ? कोई भी फायदा नहीं हुआ था, बट कोलंबस की ही उस डिस्कवरी की वजह से अमेरिका आज एग्जिस्ट करता है। तो ये सारे तो पास्ट के एग्जाम्पल्स हो गए। शायद आपको अभी भी मेरी बात कन्विंसिंग नहीं लग रही होगी, तो मैं एक फ्यूचरिस्टिक एग्जाम्पल देता हूं। आज से 5 बिलियन साल बाद हमारा जो सन है वो एक्सपैंड करके अर्थ को निगल जाएगा। तो फिर से इस बात से आपको और मुझे शायद बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हम लोग तो कुछ सालों बाद मर ही जाएंगे। बट अगर 5 बिलियन साल तक humanity एग्जिस्ट कर पाती है तो उनको इस चीज का कोई ना कोई सोल्यूशन ढूंढना पड़ेगा। अगर humanity एक्सट्रीमली स्मार्ट हो जाती है तो वो सन की पूरी पावर को कंट्रोल कर सकते हैं, या फिर अर्थ को सोलर सिस्टम से बाहर निकालने का कोई तरीका ढूंढना पड़ेगा। बट क्या ऐसी हाई एंड चीजें एक दिन में हो जाएंगी? बिल्कुल भी नहीं। आज जो हम छोटे छोटे स्टेप्स ले रहे हैं, चाहे वो chandrayaan 3 हो या कोई दूसरी कंट्री के space exploration हो, इन छोटे स्टेप्स को यूज करके ही शायद हम एक दिन सन की पावर को पूरी तरीके से कंट्रोल करना सीख जाएं। तो हाँ, ये बात बिल्कुल सही है कि इन मिशंस के वजह से एक दिन में या इंस्टेंटली हमें कोई बहुत बड़ा फायदा नहीं होता है, बट एक्सप्लोर करना या क्यूरियोसिटी रखना ह्यूमंस के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। बट फिर भी इसमें आपका क्या ओपिनियन है, कमेंट्स में लिख के जरूर बताओ।